देखिए, जो कि Uddhav Thackeray जी कह रहे हैं, वो अपनी बात है। यहाँ रामलला के प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और ये बाईस जनवरी को होगी। अब सबको विदित है, पूरे देश विदेश को मालूम है। ऐसी स्थिति में निमंत्रण पत्र की बात जहाँ तक कह रहे हैं कि हमको निमंत्रण पत्र नहीं मिला, <clears throat> तो निमंत्रण पत्र उन्हीं को दिया जाता है जो राम राम भक्त हैं, जो राम के लिए समर्पित हैं। और ऐसे लोग जो विरोध करते आए हैं और उनको कहते हैं कि राम जो हैं वो भाजपा के एजेंट हैं या भाजपा के वो कहते हैं कि नाम पर लड़ रही है, राम के नाम पर चुनाव लड़ती है, ये सब बात गलत है। भाजपा में आस्था है, विश्वास है कि और इसीलिए माननीय प्रधानमंत्री जी यहाँ आकर के शिला पूजन किए थे, भूमि पूजन किए थे और उसके बाद भव्य मंदिर बन गया है जिसमें प्राण प्रतिष्ठा होनी है और आने के बाद उन्होंने बहुत कुछ कार्य किया है। ऐसे प्रधानमंत्री जी के लिए सब जगह सम्मान होता है और ये Uddhav Thackeray जी जो इस प्रकार कह रहे हैं कि राजनीतिकरण नहीं किया जाए, राजनीति इसमें नहीं है, इसमें धर्म नीति है और धर्म के अनुसार चलते हैं। इसलिए उनको ये कहना कि राजनीति है, राजनीति नहीं है, धर्म नीति है। उनकी आस्था, उनका विश्वास राम में है, इसीलिए आए जो ये प्रधानमंत्री जी बराबर इस पर ध्यान देते हैं और सारे कार्य में सम्मिलित होंगे। जो यह होने वाला है कि मैं बाईस जनवरी को वो प्राण प्रतिष्ठा में आएंगे और उन्हीं के हाथों प्राण प्रतिष्ठा होगी और रामलला भव्य मंदिर में विराजमान होंगे।
महाराज जी, संजय राउत का कहना है प्राण प्रतिष्ठा समारोह निमंत्रण पर शिवसेना संजय राउत कहते हैं कि अब केवल एक ही चीज बची है कि भाजपा घोषणा करे कि, कि भगवान राम चुनाव में उनके उम्मीदवार होंगे, क्या कहना है?
देखिए, संजय राउत जो कहा करते हैं, इतना दर्द है उनको जो ये कार्य प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं और जिस राम के सहारे से ही उन्होंने सत्ता, भगवान की कृपा से उनको सत्ता मिल गई है भाजपा को, इसलिए उनको बहुत दर्द है, वो दर्द व्यक्त नहीं कर सकते हैं, इसीलिए भगवान राम को राजनीति में घसीट रहे हैं और कह रहे हैं उम्मीदवार भगवान राम को भी किया जाए। ये भाजपा की यही एक चीज़ बचा है कि उम्मीदवार किया जाए। आपको इस संबंध में दर्द क्यों है कि ये भाजपा भाजपा आस्था और विश्वास पर सत्ता प्राप्त किया है और न कि राम को एजेंडा बना किया, राम को पार्टी बनाई कि या राम के क्या कहते हैं राजनीति में ला करके। जो लोग ऐसे उनको संजय राउत को बहुत दर्द है और इस दर्द के बखान नहीं कर सकते कि हर जगह हारते जाते हैं और हारने के परिणाम ये है और जीतने का फल और हारने का फल दोनों देख लें। जो राम जी को नकार दिया है वो हार गया है, जो राम जी को स्वीकार कर लिया है और उन पे उन पर आस्था और विश्वास रखा है वो आज सत्ता में है। वो सत्ता से बाहर होने के कारण से बहुत दर्द संजय जी को है और संजय राउत को। और यह दर्द जो है वो इसलिए नहीं है कि इसीलिए उटपटांग भाषा बोलते हैं। क्या भगवान पार्टी में उम्मीदवार खड़ा किए जा सकते हैं? ऐसा भाषा बोल करके केवल भगवान राम का यह अपमान कर रहे हैं। ऐसा अपमान न करें संजय राव, मैं तो यही राय देता हूँ। और भाजपा में या प्रधानमंत्री जी में यह विश्वास है और इसी इसलिए वो आए यहाँ और उन्होंने यह रोड शो किया, कई कई बहुत कुछ सौगात दिया और कई गाड़ियों को उन्होंने यहाँ से लाउड किया। इसके बाद एरो एयरपोर्ट के भी उन्होंने उद्घाटन किया। सारे काम जो कर रहे हैं वो जनहिताय है और जैसा सबके साथ सबके विकास है। और इसमें ये कहना बहुत गलत है कि भगवान राम को भी पार्टी बना के उम्मीदवार के रूप में उतारें। यह बहुत निंदनीय भाषा संजय राउत की है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।